नमस्कार दोस्तों और सीके चैनल में आपका स्वागत है आज मैं न्यूबॉर्ण बेबी के लिए स्वेटर बना रही हूँ जो गले से शुरू हो रहा है तो इसका आपर पार्ट मैंने तियार कर लिया है और मैं इसको बता रही हूँ कि इसमें मैंने कितने फंदे डाले हैं और कैसे बनाया है तो चलिए फ्रांस हम स्वेटर बनाते हैं गले पे मैंने साथ फंदे डाले हैं और आठ लाइन उल्टा उल्टा बना है जिससे चार लाइन का ये चार उल्टे फंदों की धारियां आ गई है तो आठ लाइन बनने के बाद मैंने इसे पांच भागों में दिवाइड किया है दो अपर पार्ट दो फ्रंट पार्ट दो आस्तिन और एक बैक पोर्शन ये बैक का ये दोनों फ्रंट का और ये दोनों आस्तिन के तो चलिए फ्रेंस मैं बताऊं की इन साथ फंदों को मैंने पांच भागों में कैसे बाटा है 30 फंदे का मैंने बाड़र बनाया है और 8 उल्टी लायने बुनी है सामने से भी उल्टा और पीछे से भी उल्टा और 8 लायन कमप्लीट होने के बाद इसे मैंने पांच भागों में विभाज़िट किया है ये 6 फंदा पाड़र के लिए छेचे फंदा फ्रंट पाट के लिए साथ फंदा आस्तिन के लिए और अठारा फंदा बैक पोशन के लिए तो हमारा दिवाइड हुआ सिक्स फंदा बॉर्डर क्या प्लस सिक्स फंदा फ्रंट पोशन का प्लस ये एक फंदा ये जो डिवाइडर है उसके लिए ये चार डिवाइडर है तो चार फंदा ये रहेगा प्लस एक फंदा डिवाइडर का सेवन आस्तिन का फिर प्लस वन ये सेकंड डिवाइडर प्लस एटिन ये बैक पोशन का प्लस वण थर्ड डिवाइडर प्लस सेवन दूसरी आस्तिन प्लस वन ये फोर्ड डिवाइडर और प्लस सिक्स ये सिकन्ड फ्रंट पोरिशन और प्लस शिक्स ये बोर्डर का तो इस तरह हमने 6ritis फंडो को इस तरह हमने डिवाइड किया है 6, 6 दोनो बार्डर के दोनो 6 फंदे बार्डर के 6, 6 फंदे फ्रंट पोशन के 7, 7 फंदे दोनो आस्तिन के और 18 फंदे बैक पोशन के और एक एक फंदा ये 4 फंदा डिवाइडर और इसे बनाने के बार 6 फंदा बार्डर का और 6 फंदा फ्रंट पोशन का बुनने के बाद हम ये 7 फंदे पे मतलब बार्डर को छोड़के 6 फंदा बुनने के बाद 7 फंदे के दोनो साइड में हम जाले देंगे और ऐसा हम इन 4 पोशन पे करेंगे एक फंदे के दोनो तरफ हम जाले देंगे फिर 7 फंदे बुनेंगे फिर उस अगले फंदे के दोनो तरफ जाले देंगे फिर 18 फंदा बुनेंगे फिर नेक्स्ट फंदे के दोनो तरफ हम जाले देंगे इस तरह हम यहाँ पे पंद्रजाली देंगे ये हम new born baby के लिए स्वाटर बना रहा है तो new born baby के लिए हम पंद्रजाली देंगे एकिये इस में मैंने पंद्रजाली दिया हुआ है इस स्वाटर का link मैं आपको description box में दे दूँगी तो पंद्रजाली complete हो जाने के बाद सबसे पहले हम आस्तिन बनाते हैं क्योंकि अगर हम घेर पहले बनाएंगे तो ये ऐसे बद जाएगा और फिर हम को चार सलाई में हमको आस्तिन बनाना पड़ेगा तो इस से बचने के लिए इस परिशानी से बचने के लिए हम पहले आस्तिन बना लेते हैं और उसके यहां पर मैंने आस्तिन बना दिया है यह दोनों आस्तिन कम्प्लीट हो गए है और अब हमें इस स्वेटर का घेर बनाना है तो घेर बनाने के लिए पहले हम बॉर्डर के फंदे बुन लेंगे और उसके बाद यदि हमें डिजाइन डालना है तो हम अपना डिजाइन शुरू करेंगे दो फंदा सीधा बनेंगे अगला फंदा स्लिप करेंगे फिर दो फंदा सीधा फिर अगला फंदा स्लिप करेंगे इसी तरह करते हुए हम ये देखिए ये सीधी की तरफ है और स्वेटर का ये फ्रन्ट पोशन का ये लेफ्ट हैंड साइड है ये तो हम इसके सारे फंदे बुन लेंगे और इसके बाद ये बैक पोशन के फंदे लेंगे और इसको बुनना शुरू कर देंगे बैक पोशन के सारे फंदे बुन जाने के बाद अब हम सेकंड फ्रन्ट पार्ट जो है उसको भी इसी में एड़ कर लेंगे और देखिए अब सारे फंदे एक ही सलाई पे आते जा रहे हैं और अब हम दूसरी साइट का बादर भी बुन देंगे देखिए फ्रन्ट सारे फंदे एक ही सलाई पे आ गया हैं जब हम गले से बुनाई करते हैं तो हमें सिर्फ आस्तिन में ही सिलाई करने पड़ती है ये घेर में हमें सिलाई नहीं करने पड़ती है ये तीनों परले एक ही साथ बुन रहे हैं इसलिए हमें घेर में सिलाई नहीं करने पड़ती है सिर्फ आस्तिन में ही सिलाई करने पड़ती है रॉंक सायर से हम बुने हुए फंदे को उल्टा बुनेंगे और उतारे हुए फंदे को उतार लेंगे बुने हुए फंदे को उल्टा और उतारे हुए फंदे को उता लेंगे इसी तरह करते हुए हम पूरी लाइन कम्प्लीट कर लेंगे फिर हम बार्डर के फंदे बुन लेंगे और डिजाइन के तीसरी लाइन में सभी फंदे उल्टे बना लेंगे बुने हुए फंदे और उतारे हुए फंदे सभी फंदे उल्टे बना लेंगे और रांग सैट से भी सभी फंदे उल्टे ही बना लेंगे बुर्डर के फंदे बना लेंगे और चार लाइन कंप्लीट होने के बाद अब हम दूसरे रंका उन लगाएंगे और दो फंदा सीधा और तीसरा फंदा स्लिप करेंगे फिर दो फंदा सीधा और तीसरा फंदा स्लिप करेंगे इसी तरह करते हूए पूरी लाइन कम्प्रिट करनेगे जी दूसरी तरह पहुचने पर अब हमें बार्डर के फंदे बूनने हैं तो इन दोनु को बार्डर के उनको और इनको ऐसे आपस में क्रॉस कर देंगे और तब बार्डर के सबी फंदे उलते बना लेंगे दूसरी तरफ से भी बार्डर के फंदे बुनने के बाद हम इन दोनों उनों को आपस में से क्रॉस कर लेंगे ताकि ये बद जाया वरना ये हिस्सा और ये हिस्सा बार्डर का हिस्सा दोनों अलग-अलग हो जाएगा और फिर जो अपना पैटरन है यानि कि बुने हुए स्लिप किया जाएगा तो इसी पैटरन को पूरे सलाई में कायम रखेंगे बुना हुए फंदा उल्टा बुनेंगे स्लिप किया हुए फंदा स्लिप कर देंगे बुना हुए फंदा उल्टा बुनेंगे और स्लिप किया हुए फंदा स्लिप कर लेंगे सीधी तरफ से भी ब बार्डर बनाने के बाद हमें ध्यान दे के इन दोनों फंदों को क्रॉस करना होगा हर लाइन में हमें ऐसे क्रॉस करना होगा वरना ये हिस्सा अलग हो जाएगा और दूसरा हिस्सा अलग हो जाएगा और चौथी लाइन में सभी फंदे उल्टे बना लेंगे दो से धाई इंच बुन लेने के बाद हमें बटन होन बना लेना चाहिए तो हम इसमें छे फंदे हैं तो हम तीन फंदे बुन लेंगे दो और तीन फंदे बुन लेंगे और उन लपेट के अपनी तरफ लाएंगे और दो फंदो को एक साथ लेते हुए उल्टा बुन लेंगे यहाँ पर दो का एक किया और उसके पहले हमने यहाँ जाले दे दिया अगला फंदा भी उल्टा बुनेंगे और अब नेक्स्ट फंदे से हम अपना दूसरा कलर लगाएंगे डिजाइन बनाने के लिए डिजाइन बनाने से पहले हम इसको ऐसे क्रॉस कर लेंगे तो तीसरा हम रंग काउन लगाएंगे और अपने डिजाइन को कायम रखेंगे तो मैंने तीन रंग काउन लगाए है आप चाहें तो कितने भी कलर काउन लगा सकते हैं और डिजाइन को बना सकते हैं उतना ही ज़्यादा खुबसूरत दिखाए देगा तब भी इसमें आप अपने बचे हुए उन का उप्यूग कर सकते हैं और एक पैटर्न में यदि आप उन लगाएंगे तो डिजाइन बहुत ही खुबसूरत दिखाए देगा उन बदलते जाना है और इन ही चारो लाइनों को हमें दूराते जाना है यानि दो फंदा सीधा बनेंगे अगला फंदा उता लेंगे फिर दो फंदा सीधा बनेंगे और अगला फंदा उता लेंगे और रॉंग साइड से दो फंदा उतारा गया फंदा उतार लेंगे और दो फंदा उल्टा बनेंगे तीसरी लाइन में और चौथी लाइन में सभी फंदे उल्टे बना लेंगे चार लाइन का यही डिजाइन है और इन ही चार लाइनों को आप तरह तरह का उन लगाते जाईए और बुनते जाईए हर बार बॉर्डर के प इस क्रिया को हमें बिना भूले हुए करना होगा हर हमेशा ताकि ये बधार है देखिए और वरना हमें इसे सिलना पड़ेगा सुई से सिलना पड़ेगा और इस तरह ये आपस में बच जाता है और रॉंग साइड से ये बार्डर के फंदे हम उल्टे बुन लेंगे देखिए यहां पे हमने जाली डाला था तो इसे भी उल्टा बुन लेंगे सारे फंदे उल्टे बुन लेंगे और इसके साथ ही यहां पे हमारा बटन हूल बन गया देखिए ये बटन हूल बन गया बट 2 5.5-3 इंच की दूरी पर या 2 इंच की दूरी पर बटन हूल बनाना है चार लाइन का यह डिजाइन है तो हम उन बदलते रहेंगे और इन ही चारो लाइनों को दूराते रहेंगे डिजाइन आफ बनता चला जाएगा तो इस तरह बुनते हुए हम कुल 16 cm यहां से जहां से हमने डिजाइन शुरू किया है टूटल 16 cm हमें बुनना है छोटे बच्चे का स्वेटर है न्यूबॉर्ण बेवी का तो इसे हम 16 cm तक बुनेंगे देखिए फ्रेंट्स यह 16 cm कम्प्लीट हो गया है तो अब हम इसमें बार्डर बनाएंगे यानि आगे से भी सभी फंदे उल्टे बनाएंगे और पीछे से भी सभी फंदे उल्टे ही बनाएंगे इस तरह हम 6 लाइन और बना लेंगे तो 6 लाइन कम्प्लीट करके मैं आपको दिखाती हूँ देखिए फ्रेंट्स छे लाइन कम्प्रीट हो गया है जिससे ये तीन उल्टे फंदो की धारियां बन गई है और अब हम इसे क्लोज कर लेंगे तो क्लोज करने का वही विडिया है या तो दो फंदे को हम बुनेंगे और पिछला फंदा आगे वाले पे ऐसे चढ़ा लेंगे दो फंदो को बुनेंगे पिछला फंदा उठाएंगे और आगे वाले को इसमें से निकाल लेंगे या फिर दो फंदो को एक साथ लेंगे और एक उल्टा फंदा बना लेंगे बुना हुआ फंदा माइस लाइम चलाएंगे दो फंदो को एक साथ लेंगे और एक उल्टा फंदा बना लेंगे इसी तरह करते हुए हम सारे फंदे लोज कर लेंगे देखिए फ्रेंट इसी के साथ ये स्वेटर कम्प्रीट हो गया है अब इसके धागे को काट लेंगे और इसको अंदर ऐसे कर लेंगे अब हमें सिर्फ आस्तिन की सिलाई करने हैं यहां से फंदे उठाने के बाद मैंने सीधी बुनाई की है एक भी फंदे मैंने बढ़ाये नहीं है और 16 सेंटिमीटर कम्प्लीट होने के बाद 6 लाइन का बार्डर बनाया है और आस्तिन में 12 सेंटिमीटर कम्प्लीट होने के बाद बार्डर बनाने के जस्ट पहले मैंने तीन फंदे घटा लिये हैं थोड़ी थोड़ी दूर पे तीन फंदे घटा लिये हैं और अब स्वेर्टर कंप्लीट है इसकी आस्तिन की सिलाई कर दें सिलाई हम सिंपल करेंगे देखिए फ्रेंड्स इसी के साथ स्वेटर त्यार हो गया थैंक्स पर वाचिंग झाल